शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। शारदीय नवरात्रि के पावन अवसर में महाराष्ट्र राज्य के नागपुर में गुरुजी पंडित प्रदीप मिश्रा जी के द्वारा श्री शिव पार्वती शिवमहापुराण कथा शुरू हो गई है। ये पाँच दिवसीय शिवमहापुराण कथा है जो कि 17 अक्टूबर से 21 अक्टूबर तक दोपहर में दो बजे से पाँच बजे तक आस्था चैनल यूट्यूब के माध्यम से देखी जा सकती है। इक्कीस अक्टूबर है और कथा का अंतिम दिन है क्योंकि ये पाँच दिवसीय शिवमहापुराण कथा है। चौथे दिन की कथा बहुत ही अधिक रोचक जानकारियों से भरपूर थी, जिसमें गुरुजी ने अच्छे अच्छे पत्र पढ़े। साथ ही गुरुजी ने विजयदशमी मतलब दशहरा के दिन का एक छोटा सा उपाय करने को सभी से कहा है, जिससे आपके घर में कभी भी धन संपदा की कमी नहीं होती है। धन प्राप्ति का दशहरा का सबसे अच्छा उपाय है जो आपको इसी वीडियो के अंत में करके बताएंगे ताकि आपको वीडियो में आसानी से समझ में आ सके। तीसरे दिन की शिव पार्वती शिवमहापुराण कथा में गुरुजी ने शिवलिंग पे एक विशेष स्थान पर स्पर्श करके अपनी कामना करने वाला नए उपाय की जानकारी दी। इसे आप वीडियो के माध्यम से एक बार फिर से समझ लीजिए। गुरुजी ने एक विशेष उपाय की जानकारी देते हुए बताया था, माता अशोक सुंदरी का जो स्थान होता है और शिवलिंग जहाँ पे विराजमान होती है, उन दोनों के जो बीच का स्थान होता है, मतलब शिवलिंग से लेकर अशोक सुंदरी माता के बीच का जो स्थान एक खाली जगह होती है, वो स्थान चौसठ योगनियाँ, आठ सिद्धियाँ, नवनिधियाँ सब कुछ वहाँ विराजमान होती हैं। पूरी पूजन अर्चन करने के बाद, मतलब आप एक लोटा जल चढ़ा रहे हैं या पूजन कर रहे हैं, दिया प्रज्वलित कर रहे हैं, जो भी आप छोटी पूजा कर रहे हैं, जैसा भी आप अभिषेक कर रहे हैं, वो सारी पूजा कर लेने के बाद आपको ये उपाय करना है। कोई नारी या पुरुष या बुजुर्ग या बालक बालिका इस स्थान पर स्पर्श करते हुए अपने हृदय की बात, अपने दिल की बात देवदेव महादेव से बोल देता है, उसकी कामना देवदेव महादेव प्रदोष के दिन प्रदोष काल में आकर निश्चित पूर्ण कर देते हैं। ये उपाय आप कभी भी किसी भी दिन कर सकते हैं, पर सोमवार के दिन, प्रदोष के दिन या मासिक शिवरात्रि के दिन करके अधिक से अधिक लाभ प्राप्त कर सकते हैं। आज 20 अक्टूबर चौथे दिन की कथा में गुरुजी ने 15 उपाय पत्र उपयोगी जानकारियां दी हैं। सभी की जानकारी आपको इसी वीडियो के माध्यम से देंगे। किसी कारणवश यदि आपने आज की कथा नहीं सुनी है तो पूरी कथा का रसतत्व आपको एक छोटे से वीडियो से प्राप्त हो जाएगा। करते हैं आज की कथा की पहली जानकारी की ओर। हमें जीवन कैसे जीना है, ये राम कथा सिखाती है। भागवत कथा हमारी मृत्यु कैसी हो, आखिरी का क्षण कैसा हो सिखाती है। और हम अपने जीवन को जो जीते हैं, कार्य को करते हुए, कर्म को करते हुए भगवान की भक्ति को कैसे प्राप्त कर सकते हैं, ये शिवमहापुराण की कथा सिखाती है। बढ़ते हैं आज की कथा की दूसरी जानकारी की ओर। दो चीज़ें दो लोगों से नहीं पूछी जाती। स्त्री से उसकी आयु नहीं पूछी जाती, पुरुष से उसकी आय नहीं पूछना चाहिए। स्त्री से उसकी आयु इसलिए नहीं पूछी जाती क्योंकि स्त्री कभी भी अपने लिए नहीं जीती, सदैव दूसरे के लिए जीती है, अपने बच्चों के लिए जीती है, अपने परिवार के लिए जीती है।
उसी तरह पुरुष से उसकी आय नहीं पूछी जाती, क्योंकि वो कभी अपने स्वयं के लिए नहीं कमाता, वो भी दूसरों के लिए ही कमाता है, अपने परिवार के लिए कमाता है। बढ़ते हैं आज की कथा की तीसरी जानकारी की ओर। समय पर जो भोजन नहीं करता उसे बीपी शुगर होना शुरू हो जाती है। समय पर जो अपनी ज़िंदगी को नहीं जीता उसे जीवन में बीमारियां बढ़ती चली जाती हैं। लिए खुद के लिए जीना ज़रूर सीखो, जो कमा रहे हो उसे अपने ऊपर खर्च करना ज़रूर चाहिए। बढ़ते हैं आज की कथा की चौथी जानकारी की ओर। ऐसे बहुत कम लोग होंगे जो रोज़ पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करते होंगे, रोज नित्य पार्थिव शिवलिंग बनाकर उसका पूजन अर्चन करते होंगे। इसलिए हम रोज़ तो कर नहीं सकते, तो हम रोज़ इतना तो कर ही सकते हैं कि एक लोटा जल शिवालय में जाकर शिवलिंग पर अर्पित कर दें। और जब भी शिवालय में जाओ तो कभी भी जल चढ़ाने के बाद खाली लोटा लेकर घर नहीं आना चाहिए। भोलेनाथ की कृपा, भोलेनाथ का आशीर्वाद होता है शिवलिंग पर चढ़ा हुआ जल। तो हमेशा शिवलिंग पर जल चढ़ाने के बाद थोड़ा सा जल अपने जल कलश के अंदर ज़रूर झेल कर फिर घर लेकर आइए और घर में उसका सिंचन कीजिए, छींट दीजिए, थोड़ा सा अपने ऊपर छींट दीजिए। बाबा की कृपा आशीर्वाद हमारे घर पर हमेशा बना रहता है। बढ़ते हैं आज की कथा की पांचवी जानकारी की ओर। आज का समय कैसा है? सरकारी स्कूल का टीचर अपने बच्चे को पढ़ाता है प्राइवेट स्कूल में और भोलेनाथ से कामना करता है उसकी नौकरी सरकारी स्कूल में लग जाए, क्योंकि उसको सरकारी स्कूल की पढ़ाई का भी अंदाज़ा है, उसको सरकारी स्कूल की कमाई का भी अंदाज़ा है। इसके बाद गुरुजी ने कहा आपको भी पढ़ाई का स्तर इतना ऊपर रखना चाहिए कि आप भी अपने बच्चे को सरकारी स्कूल में पढ़ाएं। बढ़ते हैं आज की कथा की छठवीं जानकारी की ओर। आज की कथा में गुरुजी ने कहा माताओं को लगता था कथा रोज आ जाती है, ऐसे में दीपावली की सफाई के कार्य में मन नहीं लगता। तो गुरुजी ने कहा अहमदाबाद गुजरात की कथा परमिशन ना मिलने के कारण कैंसिल हो गई। अब अगली जो कथा रहेगी वो 3 नवंबर से कोसी कला में होगी। आपके पास बीच में खूब सारे दिन हैं जिनमें आप अपने घर की साफ सफाई का कार्य कर सकते हैं। इसके बाद गुरुजी ने जैसे आप अपने घर की सफाई करेंगे तो लक्ष्मी आएंगी, उसी तरह आप अपने मन की सफाई करेंगे तो महादेव आएंगे। बढ़ते हैं आज की कथा की सातवीं जानकारी की ओर। काजल जी पत्र लेकर आई, मुझे बच्चों का सुख नहीं था, डॉक्टर ने भी मना कर दिया था। फिर ऑटो में सफ़र करते समय एक महिला ने पशुपतिनाथ व्रत करने को कहा। मैंने एक बार पशुपतिनाथ व्रत किया, मेरा गर्भ नहीं ठहरा। मैंने फिर पशुपतिनाथ व्रत किया और मेरा गर्भ ठहर गया और मुझे संतान की प्राप्ति हुई है। पर यह संतान 8वां महीना लगने के पहले ही हो गई। तो डॉक्टर ने कहा बच्चा कमज़ोर रहेगा, पर बच्चा पूरी तरीके से स्वस्थ है। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आई हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की आठवीं जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा 3 बार ताली बजाने वाले की भी सुन लेता है मेरा दयालु, शिखर के दर्शन करने वाले को शिखर में पहुंचा देता है मेरा भोलेनाथ। बहुत दयालु है, बहुत कृपालु है भोलेनाथ। बढ़ते हैं आज की कथा की नौवीं जानकारी की ओर।
अपने क्षेत्र में, अपनी कॉलोनी में कहीं शंकर का मंदिर बन रहा है, शंकर का शिवालय बन रहा है, तो बन सके तो आपको कोई मदद करना चाहिए, ना बन सके तो एक प्रयास कीजिएगा, किसी की टांग मत खींचिएगा कि ये मंदिर यहाँ क्यों बन रहा है। बढ़ते हैं आज की कथा की दसवीं जानकारी की ओर। जूते, कपड़े, जान पहचान वाले परिचित अगर आपको कष्ट दे रहे हैं, से जूता पहनते समय आपको कष्ट हो रहा है तो समझ जाना कि ये हमारे साइज़ का नहीं है। कपड़े पहनते समय आपको कष्ट हो रहा है तो समझ जाना ये हमारे साइज़ का नहीं है। उसी तरीके से यदि आपके रिश्तेदार आपको कष्ट दे रहे हैं तो समझ जाना हमारे लेवल का नहीं है। बढ़ते हैं आज की कथा की ग्यारहवीं जानकारी की ओर। शमी के वृक्ष के नीचे या बेलपत्र के वृक्ष के नीचे अगर कोई बच्चा, बूढ़ा, कोई व्यक्ति, कोई भी एक पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करके उसमें जल अर्पित कर देता है, पुष्प या शमी पत्र या बेलपत्र अर्पित कर देता है, तो वो इस संसार में कहीं ना कहीं सुख भोगता ही है, दुख नहीं भोगेगा वो, ये निश्चितता है। आपके जीवन में भी बहुत दुख है तो प्रयास करना बेलपत्र का वृक्ष हो या शमी का वृक्ष हो, वहाँ पर आपको एक छोटा सा पार्थिव शिवलिंग निर्माण कर लीजिएगा, उसमें थोड़ा सा जल अर्पित कीजिएगा, बन सके तो एक चावल का दाना, एक पुष्प अर्पित कीजिएगा और वापस थोड़ा सा जल लेकर विसर्जन कर दीजिएगा। आपके सुख के दिन निश्चित ही आएंगे। बढ़ते हैं आज की कथा की बारहवीं जानकारी की ओर। नारी के गर्भ में संतान हो और डॉक्टर कह दें संतान विकलांग हो सकती है, कमजोर हो सकती है। इसके बाद गुरुजी ने एक पत्र पढ़ा। निशा जी, शादी 2014 में हुई, संतान सुख नहीं हुआ, टेस्ट ट्यूब बेबी भी करवाया पर संतान सुख नहीं हुआ, गोदियां भरवाई पर औलाद नहीं हुई। परिवार के किसी सदस्य के कहने पर पशुपतिनाथ व्रत किया और सफ़ेद आकड़ी की जड़ का प्रयोग भी किया। सीहोर गए, वहां का कंकड़ शंकर की पूजन करके कंकड़ लेकर आ गए। गर्भ ठहरा, फिर डॉक्टर ने कह दिया तुम्हारे पेट में पथरी हो गई है। फिर बाद में जांच हुई तो डॉक्टर ने गठान बता दी। इसके बाद फिर से जांच हुई तो डॉक्टर ने कहा बच्चा पूर्ण रूप से स्वस्थ नहीं होगा, इसे हटा देना चाहिए। पर गुरुजी 10 वर्ष के बाद जिसका गर्भ ठहरा है वो ऐसे कैसे कर सकता है? इसके बाद गुरुजी आपने शमी पत्र का जिक्र किया था, हमने शमी पत्र को भोलेनाथ के ऊपर अर्पित किया। वही शमी पत्र मेरी पत्नी के पास रहा और समय आने पर स्वस्थ बच्चे ने जन्म लिया है। डॉक्टर ने भी कहा बच्चा पूर्ण रूप से स्वस्थ है, उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आए हैं। बढ़ते हैं आज की कथा की तेरहवीं जानकारी की ओर। गुरुजी ने कार्तिक माह का धन प्राप्ति का नया उपाय की जानकारी देते हुए बताया है, जो एक कमाता है और सवा खर्च हो जाता है, घर में संपदा जुड़ती ही नहीं है, बीमारियों में पैसा चला जाता हो, जीवन में परेशानियां चल रही हो, तकलीफ चल रही हो, तो इस शरद पूर्णिमा से लेकर कार्तिकी की जो पूर्णिमा आती है उस बीच में कार्तिक महीने की शिवरात्रि या प्रदोष या सोमवार आता है, उसमें आपको एक बेलपत्र माता अशोक सुंदरी के स्थान पर अर्पित करें और एक शमी पत्र शिवलिंग के ऊपर अर्पित करें। ध्यान रखें, जब आप बेलपत्र अर्पित करेंगे जो बेलपत्र की डंडी है वो खाली स्थान की ओर हो, मतलब शिवलिंग के साइड होनी चाहिए। और जो शमी पत्र भी आप अर्पित करेंगे, शमी पत्र आपको शिवलिंग के ऊपर अर्पित करना है और जिसकी डंडी आपको जलाधारी के ठीक विपरीत दिशा की ओर रखते हुए अर्पित करना है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। और शमी पत्र का जो चिकना भाग होता है वो शिवलिंग के ऊपर स्पर्श करे, इस तरीके से आपको शमी पत्र अर्पित कर देना है। उपाय अब आपको कब करना है? कार्तिक के महीने में जितने सोमवार पड़ रहे हैं, जितनी प्रदोष आ रही है, मासिक शिवरात्रि पड़ रही है, उसमें आपको इस विशेष उपाय को करना है। जीवन में कभी भी धन संबंधित समस्याएं, परेशानियां नहीं होंगी। आपके घर में धन के भंडार हमेशा भरे रहेंगे। बढ़ते हैं आज की कथा की चौदहवीं जानकारी की ओर। कार्तिक के महीने में जो दीप दान करता है उसके घर में कभी भी धन संपदा की कमी नहीं होती है। भूलवश भी अगर कोई बेलपत्र और शमी पत्र दोनों में से एक बेलपत्र अशोक सुंदरी माता के स्थान पर और शमी पत्र जो शिवलिंग पर समर्पित कर देगा, उसके घर में कभी भी धन संपदा की कमी नहीं होगी। बस आपको वैसे ही अर्पित करना है जैसा कि अभी हमने वीडियो में आपको करके दिखाया था। बढ़ते हैं आज की कथा की पंद्रहवीं जानकारी की ओर। विजयदशमी के दिन मतलब दशहरे के दिन आपको क्या करना है, एक शमी का पत्ता अगर महादेव को समर्पित कर दिया जाता है तो जीवन में कभी भी धन और वैभव की कमी नहीं आती है। आपको एक शमी पत्र लेना है और जो चिकना वाला भाग है वो शिवलिंग पर स्पर्श करे, इस तरीके से आपको अर्पित करना है। ये दशहरा का सबसे अच्छा और सरल उपाय है जिसे आप नवदुर्गा के बाद आने वाले दशहरा में करके अपने जीवन में आर्थिक संकट को दूर कर सकते हैं, धन संपदा संबंधित सभी परेशानियों को दूर कर सकते हैं। जान लेते हैं दशहरा कौन सी तारीख में पड़ रहा है। विजयदशमी 24 अक्टूबर के दिन पड़ रही है और इस दिन जो व्यक्ति एक शमी पत्र अर्पित कर देता है वो 14 करोड़ सोने की मुद्रा के फल के बराबर प्राप्त करता है। दशहरे के दिन एक शमी पत्र को अर्पित करने का इतना महत्व बताया गया है। आज के इन उपायों से लेकर मन में कोई सवाल या क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स के जरिए पूछ सकते हैं। वीडियो थोड़ा भी उपयोगी लगा हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ज़रूर टाइप कीजिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।